पहला जो प्रश्ण कोट ने रखा कि पुलीस ने कोट के सामने रखा उनके सरकारी पक्ष के सरकारी वकील के माध्यम से कि यह जो यफायार रेजिस्टर की यह अक्षे शिंदे के खिलाब अभी 307 की मरे हुए आदमे के खिलाफ तो इसके पिता जी की जो कंपलेंट ही उसकी पुलीस के खिलाफ यह पहला सवाल कोट ने उठाया कोट ने यह भी रखा है कि पूरे डॉक्यमेंट जो पुलीस ने कोट के सामने रखे पॉइंट ब्लैंग फायर पॉइंट ब्लैंग फायर किया है ऐसा पुलीस ने बोला है कोट ने एपियर किया है कि पॉइंट जयन्दे के माता पिता ने जयल में जाकर के उससे मुलाकाद की यह मुलाकाद के दोरान उसने के आ इस्मेशन के क्षीट हो गोगी हो दूसरी चीज है वो केंटीन मांग रहा है इसका मतलब वो जेल में रहने की मानसिक्ता से था तो पुलिस का जो कहना है कि आक्षे शिंदे ने पुलिस से बचने के लिए फाइरिंग किया तो ये प्राथमिक दुष्टिया उसके आक्षे शिंदे के माता पिथा के कहने से ये प्रतित होता है कि ये गलत बात है, पुलिस की स्टोरी जूटी है, दूसरा जो है, कोट ने ये निश्कर्ष निकाला है, पुरे डॉक्यमेंट देखने के बाद, अक्षे शिंदे को point blank fires हुआ है, क्या ये appear दिखा रहा है, इसके उपर doubt court court ने raise किया है, उन्होंने court ने कहा है, अक्षे शिंदे क report और hand wash जो है, hand wash जो deceased के, उन्होंने किये नहीं होंगे, तो उनके hand wash जो है, forensic का जो काम है, वो भी कहना है, court ने स्वाती भिंगार दिवे, जो forensic expert है, fingerprint की, उनके fingerprint expert के procedure के उपल भी कुछ सवाल खड़े किया है, दूसरी चीज है, डीले जो है, police का, CID के पास hand over करने के लिए, F.I.R. वो भी account में court ने लिया है, दूसरा जो है, van, जिस van में encounter हुआ, उस van का भी video जो है, वो preserve करके रखा है, सबसे important जो जो police officers ये सब firing में involved थे, उन सब के CDR, tower location, call, detail, record, लेने के लिए court ने कहा है, दूसरा, इनकी F.I.R. क्यों नहीं ली, deceased की, उसके पिता ने जब F.I.R. रिजिस्टर करने की लिए मांगी, तो वो क्यों नहीं ली, उसके सवाल में, तिन तारिक को जवाब government पेश करने वाली है, मेरा ये कहना है, न्यायर के समान सामने, हर एक नागरिक अगर समान है, भारतिया, भारतिया सविधान का अनुछ है, 14 के तहट, तो अगर जो मृत अ रिजिस्टर को जवाब देंगे, इस मैटर को पॉलिटिसाइज किया जा रहा है, पॉलिटिकल गेन को सामने रखते हुए, आक्षे शिंदे को इलिमिनेट किया है, ऐसा दिख रहा है, और इसके लिए बहुत से कारण है, पहला कारण ये है, कि यहाँ पर जो बदलापूर के पास शिलफाटा में जो रेप हुआ, और उसमें मरडर भी है, उस केस में जितनी ततपरता नहीं दिखाई गई, उसमें आक्षे शिंदे में जो ततपरता दिखाई गई है, दूसरी चीज़, चार पुलिस वाले एक वैन में बेठे है, तो वो कॉक करता है, फारिंग भी करता है, पुलिस के पेर को गोली लगती है, इसके डिरेकली वाइटल पार्ट हेड को इंजूरी होती है, तो एक तो आक्षे शिंदे आम्स वापरने का उसको अच्छा तजूर्बा होना चाहिए, ऐसा निशकर्ष, कोट ने निकाला है, कोट ने मांग भी किये कि वेदर, he was very specific for handling the weapon, तो वो भी चीज़ कोट ने मांगी है, दूसरी चीज़ जो है, ये गवर पुलिस की कारवाई को इंडॉर्स कर रहे हैं कि सब सही हो रहा है, तो अगर ऐसा होने लगा, एक मैं ऑफिसर हूँ कोट का और एक कानून का खुद को सिपाई, सभीदान का सिपाई मानता हूँ, तो हमारे राज को ये शोबा नहीं देता है, यहाँ पर कानून का राज होन लिया गया है, इस तरह से अगर कोई कहेगा, कोई बोलेगा देवा कानियाए, अगर देवा कानियाए बोलेंगे, तो फिर देवेंद्रा फटन्विस को उनकी घोम मिनिस्टर के वो वकील है खुद, उन्हें ने खुरसी छोड़ करके इधर हाई कोट में, या फिर सेशन्स क में या कोई भी लोवर कोट में, वो जच बन जाए, और नियाए दीजिए, अगर इस तरह से लोग देवा कानियाए बोलने लगे तो, तो यह जो जो चीजे हो रही है, यह तोटली गलत है, और हम मूद तोड इसका मुकाबला करेंगे, क्योंकि अगर सविधान और लोक्ष हुआ, तो कल आप में से और हम में से भी किसी का भी नंबर यह पुलिस लगा सकती है, इस बात को आपको संग्यान में लेना वो जरूरी है.